Bigg Boss के सीजन में जब कहते हैं ना कि टीवी का शबाब बढ़ ही रहा था, जब Bigg Boss ने टीआरपी बटोरनी शुरू की थी, वैसे ही Bigg Boss ने अपने घर वालों की वॉट क्यों लगा दी? अब आप कहेंगे ये मैं कह क्या रहा हूँ। नमस्ते, मैं राशिद। आप सबसे पहले याद कीजिए विकी जैन। विकी जैन की एंट्री हुई और Bigg Boss के घर में पहले जब Bigg Boss को ये लगा कि विकी जैन खुद ही अपनी चालाकियों से गेम प्लान बहुत अच्छा रच रहे हैं, तो उनका पत्ता काटा गया और उनकी छवि एक तरह से नेगेटिव बनाने की कोशिश की गई। मुनव्वर फारूकी को आप याद कीजिए, मुनव्वर फारूकी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मुनव्वर फारूकी जब बहुत अच्छा गेम प्ले कर रहे थे, बहुत अच्छी इमेज बना ली थी उन्होंने, लोगों का बहुत प्यार बटोरा, तब उनकी ज़ाती ज़िंदगी में दखल अंदाजी की गई और मुनव्वर फारूकी का भी ग्राफ नीचे गिराया गया। अंकिता लोखंडे के साथ भी कमोबेश इसी तरह का हुआ। खानजादी जिनकी पॉपुलैरिटी बढ़ती चली जा रही थी, खानजादी के साथ तो बाहर होने तक की नौबत आ गई। रचना, रचना अ, मैं एक सवाल ये उठा रहा हूं कि Bigg Boss ने अपने ही घर के लोगों की वॉट लगा दी, जिनका ग्राफ बढ़ रहा था उनका ग्राफ बढ़ते बढ़ते रोका भी गया और नीचे भी गिराया गया। विकी जैन का ग्राफ गिराया गया, अ, अंकिता के साथ में उनके रिश्ते को, रिश्ते की सच्चाई दिखा करके, मुनव्वर फारूकी के जो व्यक्तिगत रिश्ते हैं उन्हें ला करके, फिर इसके बाद आप देखिए ना खानजादी जिन्हें बाहर होना पड़ा, बहुत पॉपुलैरिटी। Bigg Boss अपने ही घर की वॉट लगाने में क्यों पड़े हुए हैं? आप अपना ओपिनियन भी बताइए और एक बार मैं चाहूंगा कि पूरा ओपिनियन आप पूरे न्यूज़ रूम का फॉर्म भी करें, एक बार टीम डिजिटल के पास भी जाएं और जितनी भी हमारी फीमेल कोलीग्स हैं उनसे आप पूछें ज़रूर, जो खास तौर से Bigg Boss के बहुत बड़े फैन हैं। ओवर टू you, मैं आपको पूरी तरह से माइक आपके हवाले करता
राशिद, मैं, मैं, मैं ये ज़रूर करती, लेकिन चूंकि मैं Bigg Boss नहीं देख रही हूँ आजकल, मैं बस आपको इतना कहूँगी कि जो लोग पॉपुलर हो रहे हैं वो लोग इविक्ट ज़रूर हो रहे हैं। ऐश्वर्या हमने देखा कि बहुत ज़्यादा हंगामा करती थी। मैं Bigg Boss नहीं फॉलो कर रही हूँ, इसलिए मैं बस अपना ओपिनियन दूंगी, क्योंकि ऐश्वर्या बहुत ज़्यादा झगड़ा करती थी, वो भी इविक्ट हो गई हैं। और सबसे बड़ी बात, खानजादी जितना हंगामा मचाती थी Bigg Boss के घर में, वो इविक्ट हो गई हैं। लेकिन एक मसाला मिला है Bigg Boss के घर में, एक मसाला मिला है कि अंडर द ब्लैंकेट अंकिता और विकी जैन के इंटीमेसी के कुछ पल हैं जो 24 इंटू सेवन जब लाइव चल रहा होता है Bigg Boss, वहां से सामने आए हैं। अब लोग तरह-तरह के इस पे ओपिनियन दे रहे हैं। कोई कहना है कि भाई ऐसे कैसे आपने रूल्स को तोड़ दिया, ऐसे कैसे आप नेशनल टेलीविजन पर कर सकते हैं, तो आपको यहाँ से निकाल दिया जाना चाहिए। और कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई कपल है, ऐसी इंटीमेसी हो जाती है। अब अलग-अलग तरह के रिएक्शन है, लेकिन अंकिता लोखंडे की प्रेगनेंसी की बात एक बार फिर से सामने आ रही है।
हूँ। ठीक है, ठीक है। अ, तो ये Bigg Boss के घर में जितना चुटीलापन चल रहा है, लेकिन Bigg Boss अपने घर में अपने ही बड़े गेस्ट की वोट लगाने में लगे हैं। एक बात और भी कही जा रही है कि अगर बड़े लोगों के साथ में पॉपुलर और लोकप्रिय लोगों की वोट लग रही है तो आगे आने वाले वक्त में Bigg Boss के घर में बहुत बड़ा ट्विस्ट भी आने वाला है। नमस्ते।